हेलो स्टूडेंट, तो कैसे हो? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं क्लास ट्वेल्थ के छात्र छात्राओं का प्रथम सावधिक परीक्षा यानी कि फर्स्ट टर्म एग्जाम के ट्वेल्थ के छात्र छात्राओं का हिस्ट्री का मेरे पास ओरिजिनल पेपर आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ट्वेल्थ लिखा हुआ है, टर्मिनल एग्जाम फर्स्ट अगस्त लिखा हुआ है। ये बिल्कुल ओरिजिनल पेपर है और यही आपको है ना कल के परीक्षा में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग एक एक करके जो है ना क्वेश्चन को याद करते चलिएगा और इसके साथ साथ यह भी बताऊंगा इसका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों इसी वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव जो है ना दोनों इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूं, ठीक है। इसका आंसर बताने वाला हूं। आप पीडीएफ डाउनलोड कहां से कर सकते हैं, बिल्कुल क्वेश्चन पेपर के साथ कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, इन तमाम जानकारी को इस वीडियो में आपको देने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गौर से देखिए, लिखा हुआ है एक से तीस तक प्रश्न दिया हुआ है, जिनमें आपको है ना कितने प्रश्नों का जवाब देना है, तो आपको पता होगा कि पच्चीस प्रश्न का ही उत्तर देना है, ठीक है। और पच्चीस प्रश्न का उत्तर देना है और सभी का सभी जो है ना ओ एम आर सीट पर देना है, ठीक है, जवाब, ठीक है। तो चलिए हम पहला नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। काफ़ी शानदार क्वेश्चन सेट किया गया है, ये आपके चैप्टर से लिया गया है। क्वेश्चन कहता है ऋग्वेद के किस मंडल में वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का उल्लेख जो है ना किस मंडल से मिलता है, तो ये आपको जानकारी देना है। तो इसका राइट आंसर बिल्कुल क्या होगा प्यारे बच्चों, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि दसवें हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दो नंबर प्रश्न है, संगम साहित्य की रचना किस भाषा में हुई है? तो संगम साहित्य की जो रचना हुई थी वो, वो तमिल में हुई थी। किसमें हुई थी? तमिल में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर यानी कि क्या होगा right answer, option number A. अगर आप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप है ना व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया है उसमें जुड़ जाए, क्योंकि प्यारे बच्चों टेलीग्राम जो है ना बैन होने जा रहा है, भारत में भी बैन हो जाएगा, क्योंकि है ना टेलीग्राम के जो ना पोवेल को जो ना वो पकड़ लिया गया है, ठीक है, अरेस्ट कर दिया गया है, इसलिए जो ना वो बैन हो जाएगा। तो बैन हो जाएगा तो आपसे मैं संपर्क नहीं कर पाऊँगा, इसके कारण जो ना आप है ना व्हाट्सअप जो चैनल है उस पर जुड़ जाए, ताकि हर मटेरियल आपको है ना समय समय पर मैं देते रहूँगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो दोनों प्रश्न हो चुका है। तीनों प्रश्न कहता है किसी भारतीय पुरातत्व का पिता कहा जाता है, तो प्यारे बच्चों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि बी होगा राइट आंसर, ठीक है। अलेक्जेंडर कनिंघम हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा? अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर चार नंबर प्रश्न देख लीजिए प्यारे बच्चों। चार नंबर प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो हड़प्पा सभ्यता के जो वहाँ के रहने वाले जो लोग थे उनको क्या चीज़ का ज्ञान नहीं था? तो तांबा का ज्ञान नहीं था क्या, या चांदी का ज्ञान नहीं था, या लोहा का ज्ञान नहीं था, या सोना का ज्ञान नहीं था? तो बिल्कुल राइट आंसर यानी कि सी होगा, लोहा का उसके पास ज्ञान नहीं था। चलिए आगे बढ़ते हैं, पाँच नंबर प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पुरातात्विक स्थल मांड मांडा किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा पाँच का? तो प्यारे बच्चों पाँच का राइट आंसर यानी कि उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक एक प्रश्न देख लीजिए, सभी प्रश्न आपके लिए पूछा गया है जो कि आपके कल के परीक्षा में यही प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। कहता है मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये बच्चा बच्चा जानता है, जब आप पढ़ेंगे, अगर बेहतरीन तरीके से पढ़ाई किए होंगे तो आपको पता होगा ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, सतनौ सात नौ प्रश्न आ चुका है। सात नौ प्रश्न क्या कहता है, हड़प्पा सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ मिलती है, ठीक है, कहाँ से मिलती है, ठीक है। तो नर्तकी की मूर्ति जो है हड़प्पा सभ्यता में कहाँ से मिलती है? तो सात का राइट आंसर ऑप्शन है कि बी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। मोहनजोदड़ो से मिलता है, क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि गोदी बारह में प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? तो मिले हैं, ठीक है। तो गोदी बारह में जो ना प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो आठ का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि ए होगा राइट राइट आंसर, ठीक है। क्या हो, मोहनजोदड़ो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नौ नौ प्रश्न देख लीजिए, कहता है हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो आपको बताना है, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि काश कांस्य युग हो जाएगा, ठीक, कांस्य युग हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दस नंबर प्रश्न है, सुमेरी अभिलेखों में किस देश की नाविकों का देश कहा कहा गया, ठीक है। तो सुमेरी अभिलेखों में किस देश की नाविकों का देश कहा गया है? तो दस का राइट आंसर प्यारे बच्चों ऑप्शन में यानी कि क्या होगा, वो हो जाएगा मेलुहा, क्या हो जाएगा, मेलुहा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा करेक्ट आंसर। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर प्रश्न देख लीजिए, कहता है महाभारत कितने पूर्वों में विभक्त है, ठीक है। तो महाभारत जो है ना वो कितने अठारह पूर्वों में विभक्त है, कितने पूर्वों में, अठारह। बारह का यहाँ पर देख लेते हैं, बारह नंबर प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं। बारह नंबर प्रश्न यहाँ पर कि महाभारत की रचना किस भाषा में की गई है? तो बारह का राइट आंसर प्यारे बच्चों क्या होगा, तो संस्कृत में किया गया है, ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहता है परिवार के मुखिया को क्या कहा जाता है? तो परिवार के मुखिया को स्वामी कहा जाता है, कुलपति कुलूप कहा जाता है, ग्रामीण कहते हैं, गुप्ती कहते हैं, तो ठीक है। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि डी हो, यानी कि गुप्ती कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन यानी कि डी हो करेक्ट आंसर, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौदह प्रश्न है, महा महाजन पदों का उदय कब हुआ था? तो महाजन पदों का जो उदय है वो कितनी कितनी शताब्दियों में हुआ था? तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा करेक्ट आंसर, छठी शताब्दी में हुआ था प्यारे बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह प्रश्न यहाँ देख लेते हैं। पंद्रह प्रश्न है यहाँ पर गौर से देखिए, कहता है कि गणतांत्रिक व्यवस्था किस महा महान पद में थी, थी तो गणतांत्रिक व्यवस्था जो है ना किस महा महान पद पर स्थित थी? तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि डी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। क्या होगा, डी, यानी कि वज्जी हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, वज्जी, ऑप्शन नंबर डी होगा तो करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, कहता है मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो सोलह का राइट आंसर हमारा क्या होगा, तो बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य था, ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहता है मेगास्थनीज में मेगास्थनीज ने मौर्य काल के किस नगर के प्रशासन का वर्णन किया? तो सत्रह का राइट आंसर प्यारो बच्चों यानी कि पाटलिपुत्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आ चुका है, कहता है अठारहवां प्रश्न देखिए, कहता है कि मौर्य काल में आय का मुख्य स्रोत क्या है, ठीक है। तो मौर्य काल में आय का जो ना मुख्य स्रोत क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि ए होगा, यानी कि भूमि कर होता है, ठीक है। क्या होता है? भूमि कर, यानी कि भूमि टैक्स, लैंड टैक्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, कहता है, कहता है यहाँ पर गौर से देखिए, कहता है हाथी गुफा, ठीक है, हाथी गुफा अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए हाथी गुफा अभिलेख जो है ना कहाँ से प्राप्त हुआ, तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, ठीक है, उज्जैन से। ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी होगा राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, कहता है भारत में गंगा गंधार गंधार कला का विकास किसके प्रभाव से हुआ, तो सात का राइट आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि डी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर यानी कि बीस का, सॉरी बीस का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, कहता है इक्कीस नंबर प्रश्न कहता है मृक्ष मृच्छकटिक की रचना किसने की, तो मृच्छकटिक की रचना जो है किसने की थी, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इक्कीस का ऑप्शन यानी कि बी होगा, यानी कि सुदर्क, सुदर्क हो जाए, सुदर्क। चलिए आगे बढ़ते हैं, कहता है एरन एर एरन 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 कहाँ है, बिल्कुल एरन है, ठीक है। एरन अभिलेख कहाँ पाए गए थे, तो बाईस का राइट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि मध्य प्रदेश होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, ठीक है। चलिए अब बात कर लिया जाए, यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न देख लीजिए कहाँ गया, बाईस हो गया ना जी, बाईस हो गया। चलिए तेईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, तेईस नंबर प्रश्न है कि आयुर्वेद का जनक किसे माना जाता है, तो तेईस का राइट आंसर क्या होगा, तो तेईस का ऑप्शन बी हुआ, यानी कि धन्वंतरी हो जाएगा, ठीक है। चौबीस नंबर प्रश्न है अभिज्ञान अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी रचना है, तो चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि सी कालिदास हो जाएगा, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं, आगे मैं बताऊंगा इसका सब्जेक्टिव कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं वो भी बताऊंगा, और ऑब्जेक्टिव का भी डाउनलोड करना सिखाऊंगा, ठीक है। गुप्त काल का चरम उत्कर्ष किस शासक का काल था, तो इसका आंसर क्या होगा, तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि सी समुद्रगुप्त हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यानी कि सी होगा राइट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, देखते दे, देखते हैं यहाँ पर छब्बीस नंबर है, एक मिनट, चलिए कोई बात नहीं है, छब्बीस नहीं है तो फिर भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर प्रश्न है, उत्तर थोड़ा देखते हैं। नालंदा महावीर की स्थापना किसने की, तो नालंदा नालंदा महावीर की स्थापना बिल्कुल यहाँ राइट आंसर दिया हुआ, ठीक है, ऑप्शन नंबर यानी कि कुमार गुप्त प्रथम ने किया था, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, सत्ताईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, कहता है चीनी यात्री फयान किसके दरबार में आया था, तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि सी यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था, ऑप्शन यानी कि सी राइट आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अट्ठाईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, अट्ठाईस नंबर प्रश्न यहाँ से देखना स्टार्ट करते हैं। चलिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, महाभारत के विका महाभारत के किस भाग में कौरवी और पांडवों के बीच के कारणों का उल्लेख किया था, तो एक मिनट देख लेते हैं। कौरवास कुर्बान, ठीक ठीक ठीक, कुर्बान से कुर्बान, ठीक है ठीक है। तो अट्ठाईस का राइट आंसर क्या होगा? तो अट्ठाईस का बिल्कुल जो है ना बी होगा राइट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उनतीस नंबर प्रश्न है, धर्म सूत्रों एवं धर्म शास्त्रों में विवाह के कितने प्रकार के उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन यानी कि सी का राइट आंसर आठ प्रकार के। तीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, तीस नंबर प्रश्न कहता है, माता के नाम से पुत्रों के नामकरण की प्रक्रिया किस काल से अधिक प्रचलित हुई? तो तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, यानी कि मौर्य काल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से टोटल तीस प्रश्न कर लिए जिनमें आपको पच्चीस का ही उत्तर देना है। अब चलिए बात कर लेते हैं इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन को दिखा देते हैं, उसके बाद उसका उत्तर दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ से स्टार्ट होता है आपका लघु उत्तरीय प्रश्न, जिनमें आपको दस में से पाँच का जवाब देना है, ठीक है। चलिए इसके लिए दो दो हमको मिलेगा। पहला क्वेश्चन है स्त्री धन से आप क्या समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन है अनुलोम और प्रतिलोम विवाह में अंतर क्या था, इसके बारे में। तीसरा क्वेश्चन है मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार की दो विशेषता लिखे, ठीक है, उसके बारे में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीन नंबर प्रश्न हो गया। चौथा प्रश्न है हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बताया, ठीक है। यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं पूरा साफ दिया गया, पूरा यहाँ से दिया गया, ठीक है। पांचवा प्रश्न है महाजन पद से आप क्या समझते हैं। छठवां प्रश्न है ब्राह्मी और खरोठी लिपि में क्या अंतर है, इसके बारे में। सातवां प्रश्न है मौर्यकाल इतिहास के किन्हीं दो प्रमुख साहित्यिक स्रोतों के नाम लिखे, ठीक है। आगे मैं आंसर बताऊंगा, फिलहाल आप समझिए, पहले क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। चलिए आठवां प्रश्न है गुप्तकालीन मंदिरों की दो विशेषताएं लिखें। नौवां प्रश्न है फाह्यान कौन था, इसके बारे में लिखना। दसवां प्रश्न है कालिदास द्वारा लिखित दो नाटकों के नाम बताए, ठीक है। आगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होता है। चलिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा दिया हूँ, दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ। ग्यारहवां प्रश्न यहाँ पर दिया, वर्ण व्यवस्था एवं जाति व्यवस्था की उत्पत्ति पर प्रकाश डालने के लिए बोल रहा है, ठीक है। बारहवां प्रश्न है, चलिए महाभारत प्राचीन काल के सामाजिक मूल्यों मूल्यों का अध्ययन करने के लिए एक अच्छा स्रोत कैसे है, इसके बारे में। तेरहवां प्रश्न है आर्यभट्ट ने विज्ञान के क्षेत्र में क्या योगदान दिया। चौदहवां प्रश्न गंधार कला की मुख्य विशेषता का वर्णन करें, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न यहाँ पर देखिए, हड़प्पा सभ्यता में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास की चर्चा करें। इन तमाम का जो है ना आंसर मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, आप एक एक करके नोट करते जाएंगे, या इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो मैं आगे बताऊंगा, आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तीन नंबर प्रश्न का जवाब यहाँ से ये क्वेश्चन दिया गया और इसका उत्तर यहाँ से यहाँ तक दिया गया है, इसे आप आसानी से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। समय थोड़ा कम है इसलिए मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ अभी, ठीक है, ठीक है, डायरेक्ट मैं आंसर बता देता हूँ, ठीक है। चार नंबर प्रश्न का जवाब यहाँ से दिया हुआ हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बताएं, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ से पाँच नंबर प्रश्न स्टार्ट होता है, पाँच नंबर प्रश्न दिया दिया हुआ है। महाजन पद से आप क्या समझते हैं उसके बारे में, और इसका और आगे आंसर यहाँ दिया गया, ठीक है। देख सकते हैं ये पूरा ये ना पाँचवा नंबर प्रश्न का जवाब है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर पाँच का जवाब है, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आ चुका है, आठ नंबर प्रश्न। आठ नंबर प्रश्न यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। और कहता है गुप्तकालीन मंदिरों की दो विशेषता लिखे, उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है, आप इसे नोट कर सकते हैं। इसका नौ नंबर प्रश्न यहाँ दिया हुआ है, फैहान कौन था, इसके बारे में यहाँ पर उत्तर दिया और उत्तर इसका यहाँ दिया गया, ठीक है। आप इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर प्रश्न की बात किया तो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में आते हैं। बारह का राइट आंसर यहाँ से लिखा गया है, ठीक है। ये थोड़ा लंबा प्रश्न क्योंकि उत्तर ये है, तो बारह का यहाँ से पूरा मैं स्क्रॉल करके आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, मैं डाउनलोड करना भी सिखा दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्या है पहला बच्चों, ये चौदह का जवाब है। गंधार कला की विशेषता क्या है, आप देखेंगे क्वेश्चन, उसका आंसर यहाँ से यहाँ तक दिया गया है। उसके बाद और नीचे बढ़ेंगे, यहाँ से भी और यहाँ पर दिया गया, ठीक है। देखिए चौथा यहाँ पर एक पॉइंट दिया हुआ, पाँचवा पॉइंट यहाँ दिया हुआ, ठीक है। तो पूरा पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ पर पंद्रह नंबर प्रश्न आता है, हड़प्पा सभ्यता में विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विस्तार लिखने के लिए बोला है। यहाँ से देख सकते हैं पूरा आंसर यहाँ से एक एक करके दिया गया है, पूरा देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, छोटा सा कमेंट कीजिएगा प्यारा सा कि आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं आया। और इसी तरह का जो है ना वीडियो आपको हर समय मिलता रहेगा इस चैनल के माध्यम से, सबसे फास्ट इस चैनल के माध्यम से मिलता है, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव। उसके लिए गूगल में जाएंगे, इसका पीडीएफ ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का आंसर डाउनलोड करने के लिए सर्च करेंगे point of study STM, ठीक है। गौर से देखिए point of study S T M dot com लिखा रहेगा, इस तरह का आपको है ना पोस्ट मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना, ठीक है। नीचे बढ़ेंगे और क्लास ट्वेल्थ वाले सेक्शन में जाएंगे, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ वाले सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है twelfth first terminal exam all subject download question paper, ठीक है। नीचे बढ़ेंगे, सभी जानकारी दिया गया है, आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अब आपको ये हिस्ट्री डाउनलोड करना है, ठीक है। तो नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए home science, geography, psychology, history कहाँ गया भाई, साइकोलॉजी, होम साइंस, हिस्ट्री, गौर से देखिए हिस्ट्री लिखा हुआ नहीं, हिस्ट्री उसके सामने लिखा हुआ क्लिक है, इस पर आपको क्लिक करके आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर फ़िलहाल जो है ना आर्टिकल नहीं डाला हूँ, जब मैं ये आर्टिकल डालूंगा तो आकर आप चेक करते रहिएगा, वहाँ पर मैं सब्जेक्टिव बताऊँ।